अलवेरा जेल से बनाय हुआ ये magical hair serum आपके बालों से हर एक problem का solution कर देगा आपके बाल जैसे की टूरते जड़ते हैं बे रुखे हैं बे जान है बिलकुल भी चमक नहीं है दोस्तों गजब सा लगता है बे रुखा सा तो आपको आज का ये magical नुस्का जरूर ट्राइग करना चाहिए दोस्तों बहुत ही effective है Elvira Gel के बहुत सारे DIYs बनाती रहती हूँ आज का ये नुस्का एक बार आप जरूर ट्राइग करेगा आपको बेहत पसंद आएगा बाल आपके बेहत काले लंबे घने और मुलाइम हो जाएंगे दोस्तों और आप खुद पे यकीन नहीं करोगी कि आपके बाल इतनी जादा सुन्दर कैसे हो गए हैं तो ज़रू ट्राइग करें आज का नुस्का और वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को जादा जादा लाइक कमेंट्स और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को तो फ्रेंज आज का नुस्का बनाने के लिए सबसे पहला जो लेना है आपको वह हमारा फ्रेश एलवेरा जेल क्योंकि मैजिकल हेर सीरम बनाएंगे तो उसके लिए एलवेरा तो चाहिए चाहिए और एलवेरा सीरम ही बना रहे हैं इसके लिए आपको एलवेरा ही चाहिए दोस्तो ताजा अलवेरा अगर इस तरीके का पौधे वाला मिल जाएना तब तो बहुत ही जादा अच्छा है और अगर आपको नहीं मिल पाता है तो आप मार्किट वाला जेल भी यूज कर सकते हैं जो जेल आता है उसके भी अन्ने को फायदे होते हैं दोस्तो अलवेरा जेल जो है अलवेरा के पौधे जो है medicinal plants के रूप में कहा जाता है होता है इसके हर तरीके से फाइदा होता है चाहे आप इसको दवाई के रूप में लो या फिर आप अपने skin पे लगाओ या फिर आप इसको बालों में लगाओ हर तरीके से फाइदे मंद होता है बालों को नरिस्ट करता है बालों की खोई वी चमक वापस लेके आता है नाच्रल कंडिशनर का काम करता है दोस्तों दो महें बेजान बेरुखे जितने भी बाल होते हैं उसके लिए वर्दान होता है तो आपको अलवरा जेल किसी प्रकार से अपने बालों पे जरूर उपियो करना चाहिए खोई भी चमक को बड़करार करके रखेगा चमकदार होंगे सिल्की शाइन होंगे इस तरह के सिर्फ दोस्तों आप देखिए कि कांटाल निकाल करके जो हमने अलवरा को पहले साफ कर लिया था दोल लिया था उसका कटीला वाला पार्ट को हटा दिया उसके आद इसको आपको छोड़े चोड़े पीसेज में इस तरी के से कट कर लेना है इसको आप बहुत बारिक भी कट सकते हैं आप इसको किसी भी परकार से कट किजे लेकिन इसको इस तरी के से कट करना है दोस्तो उसके बाद आपको क्या करना है मैं आपको बताती हूँ सबसे पहले आपको एक बरतन में लेना है उस बरतन में आपको कटे वे पीसेज को डाल देना है Elvera दोस्तो जितना ज़्यादा अच्छा होता है हमारी स्कीन के लिए हमारी स्कीन के भी ताग दबो को कम करता है मासास को कम करता है स्कीन के कलर को लाइट करता है आज माया हुआट नुस्खा है दोस्तो इसलिए बिल्कुल भी शूट नहीं है आपको Elvera Gel जरूर इस्तमाल करने चाहिए अपके स्कीन के लिए बालो के लिए भी इतना अच्छा होता है कि मैं बताने शक्तु बालो के DIY बनाती रहती हुँ मैं और बालो के लिए नरिस्ट करता है, मुलाइम करता है और बाल आपकी बहुत ही खुबसत बनाता है अग्री सामग्रीस में आपको add करनी है यह होगा हमारा मेथी दाना, मेथी दाना यानि फैनुगरिक सीट दोस्तो फैनुगरिक सीट जो है बहुत ही फायदे मन्द होता है कहा जाता है इसको लगाने से आपके गंजे सर्पे भी बाल उगाता है यानि कि बालो को नए बालो उगाता है, बालो को उगाने में मदद करता है एर ग्रोथ को प्रमोट करता है, एर फॉल्स को रोकता है जिससे बाल आपके बहुत ही जादा लंबे होते हैं, ग्रोथ बहुत ही अच्छी होती है मेथी दाना का इस्तमाल करना बहुत ज़्यादा फायदे बंद होता है हमारे बालों को जरो से मजबूत करता है तो यहाँ पे आपको एक चमश मेथी दाना भी डाल देना है अलवरा जेल जो हमें लिए है उसमें एक गलास हमने भरके पानी डाला है उस वाले में आपको एक चमश मेथी दाना डाल देना अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है और दोस्तों इसको आपको कुक करना है पकाना है पकाने के लिए हाँ पे मीडियम से लो फलेम पे ही डालना है बहुत ही जादे तेज आज पर नहीं पकाएं ने तो इसे पानी जल जाएगा और जो हम सीरम बनाना चाहते हैं वैसा नहीं बन पाएगा तेशले दोस्तों आपको यह देखे धीरे-धीरे अलवेरा इसके अंदर पकेगा इसके पुरे रस अंदर के गुन है सभी के सभी इस पानी में आएँगी और ये पानी एकदम से hair serum बन करके ready हो जाएगा वो भी magical hair serum कुछी देर में जब आप इसको check कीजएगा तो इसका color भी change हो जाएगा और पानी भी बहुत जादा अच्छा और बहुत अच्छा light सा color आजाएगा दोस्तों तब आपको समझ मेंगा कि हमारा आज का ये serum ready होगा टाइम की बात करें तो आप 10 से 12 मिनिट आप maximum इसको आदा गंटा भी बना सकते हैं कम है आज पर जिससे क्या होगा आदी से भी कम हो जाएगा तब ही आपको क्या करना है अच्छे से इसको छान लेना है और आपका ये magical hair serum बन करके ready है इसको आप आराम से bottle में भर करके रखिए जब मन करें आप अपने बालों पर इसको लगा सकते हैं बेहत फाइदेबंद का आज का ये hair serum ready हुआ है इसको आ अगर आपके पास spray bottle नहीं है तो यहां पे दोस्तों आप क्या कर सकते हैं इसको cotton की मदद से भी apply कर सकते हैं पूरे बालों पे और या फिर आप shampoo करने के बाद थोड़ा जादा quantity मिसको बनाए और इसी से अपने बालों को wash कर ले और या फिर आप किसी भी bottle में हलका सा खोल कर दे छेद कर दे और उसी से आपको पूरे बालों पे इसको लगा लेना है तो यहां पर क्या करना है मैंने जो spray bottle में बढ़ी है उस spray bottle से पूरे बालों को अच्छे से गीला करना है दोस्तों गीला करने से होगा जो जल है यह बहुत ही अच्छे से हमारे बालों पे जाएगा फाइदा पहुंचाएगा और बहुत ही असर करेगा हमारे बालो पे यह तो इस तरीके से लगा करके आपको कम से कम अच्छे से इसको पांस से दस मिर तक बालो पे मालिश भी करें ताकि अंदर तक जंपिंग हो बालो को पोर्शन मिले और आपके बाल सुन्दर खुपशत और मुलाइम हो जाए तो दोस्तों मैं भी यही कर रही हूँ बहुत अच्छे स्प्रे बालो पे लगा लिया है अब इसको बालो में लगा करके कम से कम आपको इसको दो गंटे छोड़ना है उसके बाद ही आप नॉर्मल वाटर से यह शैंपू कर सकते हैं वैसे मैं आपको बता बेस्ट रिजल्ड देखने को मिलेगा दोस्तों पहले बार के समास आपको बेहत फर्क नज़र आएगा बाल आपकी बेहत मुलायम सिल्की शाइनी और बहुत ही खुब सथ दिखेंगे दोस्तों कुछ दिन इस्तमाल करके देखिए बहुत ही जल्दी बालों में फर्क बाल बहुत सिल्की शाइनी खुब सूरत चमकदार हो जाएंगे दोस्तों बिलकुल पारलर के जैसा ट्राइ कीजिए और लगे कि आपको आज के वीडियो हेल्फुल हो जादा जादा इस वीडियो को लाइक कीजिए कमेंट्स कीजिए और अगर आप हमारे चैनल को देखना चाहते हैं और भी जादा तो इसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं तो बस आज के लिए इतना ही मिलती नेक्स वीडियो में टेक कियर बाबाय थैंक्स वर वाचिंग